मैं प्रोफेसर Savindra Singh आज Monsoon की परिचर्या में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम Monsoon के सामान्य परिचय से आपको अवगत कराएँगे। I welcome all of you today in my discussion on monsoon, the primary discussion of monsoon. पहला सवाल उठता है कि Monsoon शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई, ओरिजिन कैसे हुई। वास्तव में Monsoon शब्द अरबिक भाषा मौसम या मलायन शब्द मोसिन से लिया गया है। Now first question arises, how the origin of monsoon word took place. In fact, monsoon word has been derived from Arabic word mausim or Malayan word mosin, which literally means that is the reversal of wind direction twice a year, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है कि वर्ष में वायु की दिशा में दो बार पूर्ण परिवर्तन जहाँ पर होता है। अब ये सवाल उठता है कि क्या हम ग्लोब के उन सभी क्षेत्रों को मानसूनी क्षेत्र कहेंगे जहाँ वर्ष में दो बार वायु की दिशा में विपरीत स्थिति उत्पन्न होती है? Now the question arises, can we call all those areas monsoonal areas where there is a reversal of wind direction twice a year? Answer is no, नहीं। मैं इसके लिए आपको दो उदाहरण प्रस्तुत करता हूं। नंबर एक, तीस अंश, आई एम सॉरी, साठ अंश से सत्तर अंश अक्षांशों के बीच उत्तरी गोलार्ध में शरद काल में उत्तरी पूर्वी ठंडी ध्रुवीय हवाएँ प्रवाहित होती हैं और ग्रीष्म काल में दक्षिणी पश्चिमी पछुआ पवन गर्म हवा उत्तर पूर्व दिशा की ओर प्रवाहित होती है। क्या हम इसे मानसूनी क्षेत्र कहते हैं? नहीं। During winter season there is a north eastern polar cold winds between 60 and 70 degree north latitudes, and there is a westerly warm wind during summer season. Do we call it monsoon areas? No, these are not called monsoon areas. दूसरा उदाहरण है तीस अंश से चालीस अंश अक्षांश के बीच दोनों गोलार्धों में शीतकाल में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर हवाएँ आती हैं। चूँकि ये हवाएँ समुद्र के ऊपर से आती हैं, इसलिए शरद काल में वर्षा करती हैं। और ग्रीष्म काल में उत्तर पूर्व दिशा से व्यापारिक हवाएँ दक्षिण पश्चिम दिशा की तरफ आती हैं। क्योंकि ये स्थल के ऊपर से आती हैं, इसलिए शुष्क होती हैं, वर्षा नहीं करती हैं। इस तरह से शरद काल में होने वाली वर्षा वाले क्षेत्र को हम एक विशिष्ट प्रकार की जलवायु से संबोधित करते हैं, वो रोमसागरी जलवायु है। Since the south western winds coming from over the oceans during winter seasons bring rain, and northeastern trade winds coming from over the land during summer season are dry, no rainfall. So there is a winter rainfall, summer is dry, and a special type of climatic region is created that is called Mediterranean climate. But we don't call it monsoon areas. Why this is so? These two zones are the climatic zones are developed because of, because of seasonal migration of wind and pressure belts caused by northward and southward migration of the overhead sun. ये क्यों उत्पन्न होती हैं? यहाँ पर विंड डायरेक्शन में क्यों रिवर्सल होता है? सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन स्थितियों के कारण इनमें जो है प्रेशर बेल्ट्स और विंड बेल्ट्स में मौसमी स्थानांतरण होने के कारण इनका सृजन होता है। Now question arises then what is monsoon? So monsoon is a convective cell atmospheric system that is very much complicated and that is originated because of differential heating and cooling of land and water surfaces caused by spatial variation in temperature. तब सवाल ये उठता है कि क्या Monsoon है क्या? तो Monsoon एक संवहनीय कोशिकीय वायुमंडलीय तंत्र है जिसका निर्माण स्थलीय भाग और समुद्री भाग के विभिन्न दरों से गर्म होने और ठंडा होने के कारण परिचालन होता है। और ये डिफरेंशियल कूलिंग और हीटिंग जो होती है वह तापमान के स्थानिक परिवर्तन के कारण होता है। This differential heating and cooling is called caused because of spatial variation in temperature over the land and sea surface areas. अब सवाल ये उठता है कि कितने प्रकार के मानसूनी क्षेत्रों को धरातल पर निर्धारण किया गया है। How many types of monsoonal areas have been identified on the earth surface? Number one is the zone of true monsoon areas comprising Southeast Asia including India, South China and Western Madagascar. पहला क्षेत्र है वास्तविक विशुद्ध मानसूनी क्षेत्र, जिसके अंतर्गत भारत सहित दक्षिणी पूर्वी एशिया, दक्षिणी चाइना और पश्चिमी मेडागास्कर तथा ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी तटीय भाग को सम्मिलित करते हैं। And second zone is that of zone of monsoon tendencies और जोन ऑफ स्यूडो मानसून। दूसरा जो मंडल है वो मानसून की प्रवृत्ति वाला क्षेत्र है, जिसे हम मा-, प्रच्छन्न मानसूनी क्षेत्र, स्यूडो मानसून एरिया कहते हैं। इसके अंतर्गत हम दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका के तटीय क्षेत्रों Guyana, Sierra Leone, Ivory Coast, Liberia और उष्णकटिबंधीय पूर्वी अफ्रीकी तट तथा मेडागास्कर के पश्चिमी तट को सम्मिलित करते हैं। The second zone is of monsoonal tendencies और pseudo monsoon that comprises the southwestern coast of Africa, including Guyana, Liberia, Liberia, Ivory Coast and Sierra, Sierra Leone, and tropical eastern coast of Africa and western Madagascar. Now, the third zone is that of areas of monsoon effect that in, includes the northeastern coast of South America or Latin America and some of the islands of Caribbean Sea. और तीसरे मंडल के अंतर्गत हम मानसून के प्रभाव वाले क्षेत्रों को सम्मिलित करते हैं, जिसके अंतर्गत आता है दक्षिणी अमेरिका का उत्तरी पूर्वी भाग और कैरेबियन सागर के कुछ द्वीप। And fourth zone is that of modified monsoon.
जिसके अंतर्गत and the third zone is modified monsoon zone that includes South America, uh, I'm sorry, South United States of America and Middle America. चौथा जो मानसूनी क्षेत्र है उसके अंतर्गत हम परिवर्तित, परिमार्जित, बदले हुए मानसूनी क्षेत्र को सम्मिलित करते हैं, जिसके अंतर्गत आता है दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका और ये आता है मध्य अमेरिका। अब जो है इसके बाद अगला प्रश्न उठता है, फिर Monsoon की उत्पत्ति और क्रियाविधि कैसे संपन्न होती है। Now the next question arises the related to the origin, genesis and mechanism of monsoon. इसके लिए हम आगे अब चर्चा करेंगे। आज एक व्याख्यान में इसे नहीं समेटा जा सकता है। आगे चार व्याख्यान Monsoon से संबंधित होंगे। पहला होगा origin and mechanism of monsoon through thermal concept, number two through dynamic concept, number three through modern concept, और चौथा होगा भारतीय Monsoon की उत्पत्ति और क्रियाविधि पर विशेष चर्चा। And therefore now the next lectures will be four related to monsoon. Number one, origin and mechanism of monsoon on the basis of thermal concept. Second, on the basis of dynamic concept. Third, on the basis of, uh, modern concept. And fourth will be origin, genesis and mechanism of Indian monsoon in detail. Thank you for patience. और सभी लोगों को आज गौर से सुनने में धन्यवाद। मैंने एक चीज़ और देखी है कि जो मैं अपने जीवन से संबंधित कोई घटना का वीडियो पोस्ट करता हूँ तो उसके ज़्यादा व्यूवर्स होते हैं, और जो मैं शिक्षा से संबंधित वीडियो डालता हूँ उसमें कम हो जाते हैं। ये कारण मेरे समझ में नहीं आता है। इस कारण को आप अपने कमेंट्स में व्यक्त करिए। कल मैंने एक छोटी सी घटना पोस्ट करी थी अपने मैराथन व्याख्यान के संदर्भ में, वो हजार ग्यारह सौ हो गए अब तक। और मैंने कल रिवीजन पर एक वीडियो डाली थी जो अभी चार सौ पहुंचा है व्यूवर्स की संख्या। ये एनामली क्यों, इसका कारण बताइएगा। धन्यवाद।